हमें आठ जमा पाँच गुणा चार घटा कोष्ठक में छह जमा दस बटा दो जमा चौवालीस को सरल मतलब सिंप्लीफाई करना है। और जब भी आपके पास इस तरह का व्यंजक यानी एक्सप्रेशन हो, जिसमें आपको कुछ कोष्ठक दिए गए हो और साथ ही कुछ संख्याओं को जोड़ना, घटाना और विभाजित भी करना हो तो हमेशा आपको संक्रियाओं के क्रम मतलब ऑर्डर ऑफ़ ऑपरेशंस को ध्यान में रखना होगा। तो चलिए पहले हम इन्हें क्रम में लिखते हैं। जब भी आप संक्रियाओं के क्रम से संबंधित किसी व्यंजक को हल करते हैं तो आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि सबसे अधिक प्राथमिकता कोष्ठक यानी पैरेंथेसिस को देनी होगी और यहाँ प्रश्न में कोष्ठक दिया हुआ है, इसलिए सबसे पहले इन्हें ही हल करना होगा। और इसके बाद हम प्रश्न में दिए हुए घातांकों को हल करेंगे। देखिए, इस व्यंजक में हमें कोई भी घातांक नहीं दिया हुआ है, लेकिन मैं इसे यहाँ लिख लेता हूँ, क्योंकि हो सकता है कि हमें अगले प्रश्न में इसकी ज़रूरत पड़े। तो सबसे पहले हम कोष्ठक को हल करेंगे। इसके बाद हम अवरोही क्रम यानी डिसेंडिंग ऑर्डर को ध्यान में रखेंगे, या यूँ कहें कि गणना की तीव्रता के आधार पर इन्हें अवरोही क्रम में रखेंगे। यहाँ तीव्रता से हमारा मतलब है कि कौन सी संक्रिया से संख्या का मान तेज़ी से बढ़ता है। देखिए, हम इसे इस तरह भी समझ सकते हैं। जब भी हम किसी संख्या की घात में कुछ लेते हैं तो उसका मान बहुत तेज़ी से बढ़ता है। मतलब सबसे पहले हम घातांकों को हल करेंगे और इसके बाद गुणन या विभाजन मतलब मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे, क्योंकि इसकी तुलना में अगर हम संख्याओं का गुणन या विभाजन करते हैं तो संख्याओं का मान कुछ कम तेज़ी से बढ़ता है। और सबसे अंत में हम योग और व्यवकलन यानी एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन करेंगे। तो अब हम कह सकते हैं कि ये सबसे धीमी संक्रिया है और ये कुछ तीव्र संक्रिया है और ये सबसे तीव्र संक्रिया है और कोष्ठक को हमेशा ही प्राथमिकता दी जाएगी। तो चलिए अब इसका उपयोग प्रश्न में करते हैं और व्यंजक को दोबारा से लिखते हैं। तो ये आठ जमा पाँच गुणा चार घटा कोष्ठक में छह जमा दस बटा दो जमा चौवालीस है। चलिए सबसे पहले कोष्ठक को हल करते हैं। देखिए हमारे पास यहाँ और यहाँ पर कोष्ठक है और अगर इस कोष्ठक को हल करते हैं तो हम कह सकते हैं कि ये पाँच गुणा चार है। चलिए अब इसे हल करते हैं, यानी कि अब हम इसे इस तरह लिख सकते हैं, आठ जमा, और जब आप इस कोष्ठक को हल करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास पाँच है और यहाँ पर चार है और इनके बीच में कोई भी चिन्ह नहीं है, मतलब हम इन्हें गुणा कर सकते हैं। इसलिए ये पाँच गुणा चार बराबर बीस होगा। अब अगले कोष्ठक को हल करते हैं। इसके लिए हमें इसके अंदर की संख्याओं को हल करना होगा। तो अभी कोष्ठक को बंद कर लेते हैं। इसके बाद हमारे पास जमा चौवालीस भी है। चलिए अब कोष्ठक की अंदर की चीज़ों को हल करते हैं।
शायद आप भ्रमित होकर यह कहें कि इसे सीधे सीधे इस प्रकार हल कर सकते हैं कि 6 जमा दस बराबर सोलह है और 16 को दो से विभाजित करें तो हमें 8 मिलेगा। लेकिन आपका ये तरीका गलत होगा, क्योंकि हमें यहाँ पर संक्रियाओं के क्रम को भी ध्यान में रखना है, जिसके अनुसार विभाजन मतलब डिवीज़न की प्राथमिकता हमेशा योग मतलब एडिशन से अधिक होती है, यानी कि आप वास्तव में विभाजन को पहले करना चाहते हैं। और इसलिए मान लीजिए कि यहाँ पर हमें एक और कोष्ठक दिया गया है और अब हम इसे हल कर लेते हैं, क्योंकि 10 को 2 से विभाजित करने पर हमें 5 मिलता है, यानी कि हमें यहाँ पर 6 जमा पाँच मिलेगा। देखिए, अभी भी इस कोष्ठक में 6 जमा पाँच बचा हुआ है, जिनका योग करने पर हमें 11 मिलता है। तो अब हमारे पास 8 जमा 20 घटा 11 जमा चौवालीस बचा हुआ है। अब हम कह सकते हैं कि इस व्यंजक में अब केवल एक ही संक्रिया बची है, जो कि योग और व्यवकलन है। तो अब हम इसे सीधे ही हल कर सकते हैं, क्योंकि 8 जमा बीस बराबर अट्ठाईस होता है, तो हम इसे 28 घटा 11 जमा चौवालीस लिख सकते हैं। और 28 घटा 11 क्या होगा? तो देखिए 28 घटा 10 बराबर 18 होता है, यानी कि ये 17 के बराबर होगा। तो अब हमारे पास 17 जमा चौवालीस बचा है, और अगर 44 में 7 जोड़ते हैं तो हमें इक्यावन मिलता है, और 17 जमा चौवालीस बराबर इकसठ होगा, और यही हमारा उत्तर है।